बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, आज इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे आपका जो it का सिलेबस है उसका third important part that is Microsoft PowerPoint. इससे पहले एक्सेल वर्ड हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया हुआ है। आज इंशाल्लाह हम पावर पॉइंट को डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर ट्वेल्व से पावर पॉइंट के ऊपर डिस्कशन स्टार्ट हो रही है। चैप्टर नंबर ट्वेल्व जो है जिसका हेडिंग लिखा हुआ है introduction to Microsoft PowerPoint, इसको इंशाल्लाह हम आज डिस्कस करेंगे, स्टार्ट करेंगे इसको। इसके कंटेंट्स आपके सामने विजिबल हैं। इसमें अगर आप देखें तो introduction to Microsoft PowerPoint, फिर उसके बाद आपने इसमें क्रिएट करनी है नई प्रेजेंटेशन, वो कैसे करनी है। फिर इसके अलावा inserting, editing, text based content, यानी आपने पावर पॉइंट के अंदर जो फाइल बनानी है उसमें डाटा वगैरह कैसे ऐड करना है। फिर इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का जो बैक स्टेज व्यू है उसकी डिस्कशन है, फिर प्रिंटिंग के ऑप्शंस की डिस्कशन है। तो ये टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के अंदर। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का ये सबसे लेंथी चैप्टर है और इसके अंदर बहुत सी चीज़ें तो वही हैं, बहुत सी ऑप्शन वही हैं जो आपने वर्ड के अंदर पढ़ी हुई हैं या थोड़ी बहुत एक्सेल में पढ़ी हुई हैं, वही चीज़ें फॉर्मेटिंग से रेलिवेंट, पैराग्राफ्स की सेटिंग वगैरह। तो इंशाल्लाह हम इसमें डिटेल से डिस्कस करेंगे दोबारा से उनको। स्टार्ट करते हैं इसको। <coughs> Heading number one, introduction to Microsoft PowerPoint. Microsoft PowerPoint एक सॉफ्टवेयर है, जिस तरह एक्सेल है उसका एक स्पेसिफिक यूज़ है कि न्यूमेरिकल डाटा को मेंटेन करने के लिए, कैलकुलेशंस करने के लिए, रिपोर्ट समरीज बनाने के लिए। इस तरीके से Microsoft PowerPoint, Microsoft Word है जिसका ऑब्जेक्टिव जो है नोट्स बनाना, बुक्स बनाना या टेक्सचुअल डाटा वगैरह लिखना, उसके अंदर इस तरह का काम करना। इस तरीके से पावर पॉइंट जो है इसका भी एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है। इसमें भी हर तरह का काम हम नहीं कर सकते। इसका स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव जो है वो प्रेजेंटेशंस बना के ऑडियंस को देना। ऑडियंस अगर आपके सामने है, आपने किसी को कोई चीज़ प्रेजेंट करनी है, कोई एक्सप्लेन करनी है कोई चीज़, तो आप पावर पावर पॉइंट के अंदर उसकी स्लाइड्स बना के, तो आप स्लाइड्स के थ्रू, प्रेजेंटेशन के थ्रू वो अपना मैसेज कम्युनिकेट कर सकते हैं ऑडियंस को। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो प्रेजेंटेशंस बनाना है। इसलिए एक बात इसमें याद रखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के अंदर हम जो फाइल क्रिएट करेंगे, फाइल बनाएंगे, जैसे एक्सेल के अंदर जो फाइल बनाते हैं उसे हम वर्कबुक कहते हैं, और वर्ड के अंदर जो फाइल बनाते हैं उसे डॉक्यूमेंट कहते हैं, पावर पॉइंट के अंदर जो फाइल बनती है उसे हम प्रेजेंटेशन कहते हैं। तो पावर पॉइंट के अंदर प्रेजेंटेशन आपने कैसे बनानी है उसी के ऊपर ये सारी डिस्कशन है। इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 का। आ, इसमें पैराग्राफ के अंदर डेफिनेशन में देखिएगा क्या बातें लिखी हुई हैं। Microsoft PowerPoint is a presentation software application that allows users to combine text and graphics for on screen presentations. यानी इसमें आप प्रेजेंटेशन बना सकते हैं जिसमें टेक्स्ट वगैरह भी आप ऐड कर सकते हैं और ग्राफिक्स भी ऐड कर सकते हैं। और ये माइक्रोसॉफ्ट वालों ने जो ऑफिस डेवलप किया है, ऑफिस असल में ग्रुप ऑफ सॉफ्टवेयर का नाम है, जिसमें एक्सेल एक्सेल भी है, वर्ड भी है और उसमें पावर पॉइंट भी है। पावर पॉइंट भी उसी का एक पार्ट है। नीचे ये लिखा हुआ है PowerPoint, Microsoft PowerPoint 2016 Is a presentation tool of the Microsoft Office 2016 suite. तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2016 सूट जो है, यानी ग्रुप जो है डिफरेंट सॉफ्टवेयर का, उसका ये पार्ट है। It seems nowadays that nearly every office and boardroom employees boardroom employs Microsoft PowerPoint, if not daily then certain certainly frequently. कहने का मतलब क्या है कि ये भी एक ऐसी एप्लीकेशन है जो आमतौर पे प्रैक्टिकल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसके प्रैक्टिकल यूज़ लिखे हुए आगे <coughs> कि आप किन किन एरियाज़ में किस तरह की प्रेजेंटेशन वगैरह बनाने के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए, बनाने के लिए जब आप पावर पॉइंट को यूज़ करेंगे तो उसमें आप क्या-क्या चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, क्या उस प्रेजेंटेशन में आप चीज़ें ऐड कर सकते हैं। इसमें टेक्स्ट भी है, टेक्स्ट से मुराद आप कोई टेक्सचुअल डाटा उसमें लिखना चाहें, कोई एक्सप्लेन करना चाहें चीज़ें, वो भी लिख सकते हैं। ग्राफिक्स वगैरह जैसे इमेजेस हैं, शेप्स हैं, वो आप इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा एनिमेशन, मूवमेंट्स वगैरह जो होती हैं एनिमेशन, वो आप इसमें डाल सकते हैं। ये डिटेल में इंशाल्लाह हम देखेंगे बाद में। अब इसमें कुछ प्रैक्टिकल यूज़ बताए हुए हैं यहाँ पे, some examples of how it is used. PowerPoint कैसे यूज़ होता है प्रैक्टिकल लाइफ में, उसके कुछ यूज़ बताए हुए हैं। पहला है सेल्स एंड मार्केटिंग प्रेजेंटेशंस। एक सेल्स मैनेजर है कोई, फ़र्ज़ कर लें, उसने अपनी प्रोडक्ट के मुतालिक एक्सप्लेन करना है कस्टमर्स को, कंज्यूमर्स को या किसी भी टीम को एक्सप्लेन करना है, तो वो उसकी प्रेजेंटेशन बना के एक्सप्लेन कर सकता है कि हमारी ये प्रोडक्ट है, इसके ये फीचर्स हैं, ये इसकी क्वालिटीज़ हैं, और इस मार्केट में इस तरह की और भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, उनकी निस्बत इसमें ये ये फीचर्स अवेलेबल हैं। तो प्रेजेंटेशन बना के अपनी प्रोडक्ट्स के मुतालिक मार्केटिंग की और सेल्स की, की जो इन्फॉर्मेशन है वो दी जा सकती है। Present the company's products in an exciting, engaging and dynamic way. तो प्रेजेंटेशन बना के ये काम आसानी से किया जा सकता है, अपना मैसेज कम्युनिकेट किया जा सकता है। एजुकेशन पर्पज़ के लिए भी पावर पॉइंट इस्तेमाल होता है। टीचर्स आमतौर पर इसे इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप देख ही रहे हैं कि आपके टीचर्स ए एफ सी के अंदर भी पावर पॉइंट के अंदर आपको lectures डिलीवर कर डिलीवर कर रहे हैं। तो एजुकेशन पर्पज़ के लिए भी इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल है। कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर टीचर इसे इस्तेमाल कर रहे हैं स्टूडेंट्स के साथ कम्युनिकेट करने के लिए। इंटरनल मीटिंग्स का क्या मतलब है कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आ, उनके डिपार्टमेंट की आपस में मीटिंग्स होती हैं, तो कोई एक मैनेजर जिस जो मीटिंग का हेड है उसने कुछ कुछ चीज़ें अदर मैनेजर्स को एक्सप्लेन करनी है, कोई फ्यूचर के प्लान्स एक्सप्लेन करने हैं, तो वो पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन बना के वो सारी चीज़ें उन्हें कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस पर्पज़ के लिए भी इंटरनल मीटिंग्स के अंदर भी पावर पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। उसमें कंपनी की परफॉर्मेंस अगर एक्सप्लेन करनी है कि पिछले साल हमारी कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया, तो उसकी सेल्स की इंफॉर्मेशन ग्राफ्स बना के, चार्ट्स बना के ये सारी चीज़ कम्युनिकेट की जा सकती है अदर मैनेजर्स को। प्रोफेशनल ट्रेनिंग के लिए many businesses use PowerPoint for internal training courses.
आ, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है अपने अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाना चाह रही है, मिसाल के तौर पर आ, कोई सॉफ्टवेयर उन्होंने लॉन्च किया, कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर अपनी ऑर्गेनाइजेशन में उन्होंने इंस्टॉल करवाया और कहा जी आज के बाद सारे इसी पे डाटा मेंटेन करेंगे सारे डिपार्टमेंट्स वाले। अब उसको चलाना कैसे है, उसमें कौन सी ऑप्शन कहाँ पे है, रिपोर्ट्स कैसे लेनी है, प्रिंटिंग कैसे करनी है, तो ये सारी चीज़ें गाइड करने के लिए प्रेजेंटेशन बना के उस सॉफ्टवेयर के मुतालिक उसके different modules, different screens, different options presentation बना के तो एम्प्लॉयज़ को एक्सप्लेन किया जा सकता है। फ़ोटो एल्बम जो है वो क्रिएट किया जा सकता है। फ़ोटो एल्बम क्या होता है कि जो प्रेजेंटेशन है उसमें हर पेज के ऊपर सिर्फ फ़ोटोज़ हैं, यानी इमेजेस हैं, कोई एक्सप्लेनेशन, कोई टेक्सचुअल डाटा नहीं है। एक पेज के ऊपर एक इमेज है, दूसरे के ऊपर दूसरा इमेज है। मिसाल के तौर पर ये इसकी ज़रूरत कब पड़ती है, फ़र्ज़ करें rise कॉलेज है, वो अपने एएफसी के स्टूडेंट्स को अपने कॉलेज का इंट्रोडक्शन करवाना चाह रहे हैं, तो फ़ोटो एल्बम बना लें। उसमें पहले जो है मिसाल के तौर पर फ्रंट ऑफिस दिखाया गया है, यहाँ से एक्सप्लेन कर दीजिए ये फ्रंट ऑफिस है, ये हमारी लैब है, ये कैंटीन है, ये हमारा क्लासरूम नंबर वन है, क्लासरूम नंबर टू है, ये हमारा ऑडिटोरियम है। इस तरीके से डिफरेंट एरियाज़ को इमेजेस के थ्रू जो है एक्सप्लेन किया जा सकता है यूज़र्स को। तो फ़ोटो एल्बम भी इसमें क्रिएट हो जाता है। नेक्स्ट है building effective presentations. Microsoft PowerPoint के अंदर बेटा ये बात याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल टूल्स हैं प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, एनिमेशंस के लिए और कलरफुल प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। लेकिन uh, इसका ये मतलब नहीं है कि हम इतना अपनी प्रेजेंटेशन को कलरफुल बना दें और उसमें इतने कलर्स ऐड कर दें, इतने इमेजेस और इतनी बहुत ज़्यादा टेक्स्ट ऐड कर दें कि वो जो यूज़र है सामने बैठे हुए बेचारे ढूंढते ही रहें कि इसमें ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, यानी जो प्रेजेंटर है उसका ऑब्जेक्टिव क्या क्या चीज़ हमें एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं। या फिर यह है कि आपका ऑब्जेक्टिव जिस चीज़ जिस मैसेज को कम्युनिकेट करना है वो मैसेज सही तरीके से कम्युनिकेट होने की बजाय यूज़र्स बस आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स ही देखते रहें कि इसने बड़ी अच्छी एनिमेशन लगाई हुई हैं, बड़े अच्छे कलर्स ऐड किए हुए हैं, इमेजेस लगाए हुए हैं, तो वो उधर ही यानी मसरूफ़ रहें ज़हनी तौर पर। तो इसको अवॉइड करना है हमने, ये भी वैल्यू हमने यानी इस चीज़ को इंश्योर करना होता है शुरू में प्रेजेंटेशन बनाने से पहले कि ऐसा ना हो कि हम बहुत ज़्यादा अपनी प्रेजेंटेशन स्किल्स को लोगों को दिखलाने के लिए कोई ऐसे फीचर्स ऐड कर दें कि लोग असल मैसेज उनको कम्युनिकेट ना हो बल्कि उनकी तवज्जो उन फीचर्स की तरफ हो। तो ये सारी चीज़ें हमने शुरू के अंदर ही अंडरस्टैंड करनी होती हैं और इसको इंश्योर करना होता है। इसमें कुछ बातें इसी के मुतालिक लिखी हुई हैं कि इफ़ेक्टिव प्रेजेंटेशन बनाने के लिए कुछ टिप्स हैं वो यहाँ पे <clears throat> बताई गई हैं। <clears throat> एक यहाँ पे टर्म यूज़ हुई हुई है death by PowerPoint. Death by PowerPoint का मतलब क्या है कि the criticism refers to the state of boredom and fatigue that can be induced by information overload from a badly designed presentation. अगर प्रेजेंटेशन बहुत बैडली डिज़ाइन की गई है और उसमें इंफॉर्मेशन ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो प्रेजेंट कर दी गई है, क्योंकि प्रेजेंटेशन में आम तौर पे जो इन्फॉर्मेशन होती है वो बुलेट्स के अंदर और पॉइंट्स के अंदर और हेडिंग्स के अंदर होती है, बहुत ज़्यादा टेक्सचुअल डाटा उसमें ऐड नहीं किया जाता, सिर्फ हेडिंग्स वगैरह होती हैं, पॉइंट्स होते हैं, उसको फिर खुद से एक्सप्लेन किया जाता है। तो बहुत ज़्यादा अगर उसमें डाटा ऐड कर दिया गया तो जो यूज़र सामने बैठे हुए बेचारे थक जाएंगे देख देख के, सुन सुन के। तो इसको डेथ बाय पावर पॉइंट एक टर्म यूज़ की जाती है। ये कहा जाता है कि अगर पुअरली डिज़ाइन की गई आपकी प्रेजेंटेशन तो इसका अच्छा इम्पैक्ट जाने की बजाय बुरा इम्पैक्ट जाएगा।
तो therefore you should consider the following tips when constructing a presentation. ये आप कुछ टिप्स हैं, इसको फॉलो करें। मैं आपको इनका ओवरव्यू दे देता हूँ। Your goal is not to impress the audience. Obviously presentation बनाने का ऑब्जेक्टिव ये नहीं होता कि हम प्रेजेंटेशन स्किल्स लोगों को दिखाना चाह रहे हैं। <clears throat> ऑब्जेक्टिव क्या होता है, <clears throat> हम कोई ख़ास किस्म का मैसेज कम्युनिकेट करना चाह रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर सेल्स मैनेजर है तो वो अपनी प्रोडक्ट की के फीचर्स को लोगों के साथ कम्युनिकेट करना चाह रहा है, तो उसने इस चीज़ को फोकस करके प्रेजेंटेशन बनानी है कि उसके अंदर हमारी जो प्रोडक्ट्स हैं वो प्रोमिनेंट नज़र आ रही हों और उनके फीचर्स को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया, और रादर ये कि वो इसमें डिफरेंट तरह के एनिमेशन और कलरफुल चीज़ें ऐड करके लोगों की तवज्जो दूसरी तरफ चली जाए, तो इस चीज़ को इंश्योर किया जाए शुरू में। Think about what you want to communicate to the audience. सबसे पहले आप ये शुरू के अंदर ही ज़हन में रख लें हमने कम्युनिकेट क्या करना है, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हम क्या ज़हन लोगों के ज़हन में क्या चीज़ जो है कम्युनि ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं। तो the message may be transfer of information to persuade the audience for a particular perspective. हो सकता है हम आ, किसी ख़ास पर्पज़ के लिए आ, जो है उनका ज़हन बनाना चाह रहे हैं, कुछ उन्हें कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, मोटिवेट करना चाह रहे हैं, तो उस ऑब्जेक्टिव को सामने रख के फिर हमने डाटा और शेप्स और इमेजेस वगैरह सारे इसमें ऐड करनी है, ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें इसमें ऐड नहीं करनी। नेक्स्ट है start by writing the text in Microsoft Word. कह रहे हैं जो टेक्स्ट आपने पावर पॉइंट के अंदर प्रेजेंटेशन के अंदर लिखनी है, पहले आप वर्ड के अंदर लिख लें, सारी डिटेल्स लिख लें, फिर उसको देख लें आपने कैसे शॉर्ट करके पावर पॉइंट के अंदर लेके आना है। जब आप वर्ड के अंदर सारी चीज़ें लिख लेंगे, एक दफ़ा आपके सामने सारी स्टोरी आ जाएगी कि स्टार्ट मैंने यहाँ से करना है, उसके बाद ये डिटेल्स मैंने मेंशन करनी है, करने के बाद एंड पे आके मैंने यहाँ पे आके क्लोजिंग करनी है और ये डिटेल्स मैंने एक्सप्लेन करनी है यूज़र्स को। तो एक दफ़ा सारा स्केच आपके सामने आ जाएगा, टेक्सचुअल डाटा आपके सामने आ जाएगा, फिर आपने उसको पॉइंट्स के अंदर जो है प्रेजेंटेशन के अंदर कन्वर्ट कर देना है, फिर आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा। नेक्स्ट है consider the audience when choosing a design. जब आपने प्रेजेंटेशन डिज़ाइन बनाना है तो ये देखें ऑडियंस कौन है, प्रोफेशनल्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, और स्टूडेंट भी स्टार्टिंग लेवल के हैं या एडवांस लेवल के हैं। ऑब्वियसली हर एक ही का जो एक टेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है। प्रोफेशनल्स का टेस्ट वो ज़्यादा कलरफुल चीज़ें उनको नहीं चाहिए होती, उन्हें तो एक लॉजिक्स चाहिए होती हैं कन्विंस होने के लिए। तो आप ये देखेंगे ऑडियंस कौन है, उसके हिसाब से फिर आप प्रेजेंटेशन का डिज़ाइन डेवलप करेंगे। Keep it simple, next point लिखा हुआ है कीप it simple का मतलब यही है ज़्यादा वेराइटी के कलर, ज़्यादा उसमें एनिमेशन वगैरह ये आप ना डालें, बल्कि सिंपल रखें ताकि मेन ऑब्जेक्टिव जो मैसेज कम्युनिकेट करने वाला है वो उसमें प्रॉब्लम ना आए और हमारा फोकस उसी पे रहे। Do not use too many slides. ये भी नहीं है कि प्रेजेंटेशन आप बनाएं तो उसमें डिफरेंट आप बहुत ज़्यादा स्लाइड्स बना दें। स्लाइड जो है वो असल में पेजेस होते हैं, तो आपने पचास पेजेस बना दिए, आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, अगली स्लाइड आ जाती है, दो बातें करते हैं फिर अगली स्लाइड आ जाती है, तो बार बार की मूवमेंट से भी ऑडियंस जो है ना वो थक जाते हैं बेचारे। तो आप ये देखें कि अप्रोप्रिएट नंबर ऑफ स्लाइड्स आपकी प्रेजेंटेशन में होनी चाहिए। अब ये स्लाइड्स होती क्या हैं, कैसे ऐड होती हैं, वो इंशाल्लाह हम साथ साथ देखेंगे। यहाँ पे उसने लिखा हुआ है कि minimum one minute per slide rule, एक रूल है, ये फिक्स नहीं है, कोई थंब रूल नहीं है कि एक मिनट के लिए एक स्लाइड। अगर आपकी प्रेजेंटेशन मिसाल के तौर पर आपने आधे घंटे की देनी है, थर्टी मिनट्स की, तो पच्चीस तीस स्लाइड्स आप अपनी प्रेजेंटेशन में बना लें। लेकिन ये एक कोई यानी फिक्स्ड नहीं है कि आप ऐसे ही करें, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इसमें कमी ज़्यादती कर सकते हैं। Do not just use words, use visuals too, यानी आप अपनी जो अपना मैसेज जो आपने कम्युनिकेट करना है सिर्फ टेक्सचुअल डाटा ना उसमें लिखें, बल्कि आप उसमें कुछ इमेजेस वगैरह वो भी uh, साथ ऐड करें, उससे ज़्यादा अट्रैक्टिव वे के अंदर आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्रिएटिंग अ न्यू प्रेजेंटेशन। आपने एक प्रेजेंटेशन क्रिएट करनी है, काम स्टार्ट करना है पावर पॉइंट के अंदर, तो वो कैसे करना है। तो इसको देखने से पहले हम ये देखते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट को आपने स्टार्ट कैसे करना है। बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे एक्सेल और वर्ड हमने लर्न किया था स्टार्ट करना। तो इसमें हम ये स्टार्ट का बटन विंडोज़ का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये देखिएगा, और इसमें हमारे सामने लेफ़्ट साइड पे जितनी भी सॉफ्टवेयर आपके हैं वो आ जाएंगे। अगर नहीं है तो ऑल एप्लीकेशंस का एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ देखें अल्फ़ाबेटिकली सॉर्टेड सारे सॉफ्टवेयर की एक लिस्ट आ रही है। तो इसमें पावर पॉइंट पी से स्टार्ट हो रहा है, वहाँ आके देख लेते हैं हम इसे। ये पावर पॉइंट 2016, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने पावर पॉइंट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। पावर पॉइंट को स्टार्ट करने के बाद फिर हम देखते हैं कि उसमें आपने नई प्रेजेंटेशन कैसे क्रिएट करनी है। बेटा ये भी बात याद रखिएगा कि इसमें नई पावर प्रेजेंटेशन क्रिएट करने का तरीका वही है जो वर्ड के अंदर एक नई फाइल क्रिएट करने का है या एक्सेल में नई फाइल क्रिएट करने का है। इसमें देखिएगा आपके सामने स्क्रीन आ गई, इसमें ब्लैंक प्रेजेंटेशन के नाम से ये फर्स्ट ऑप्शन है। ये देखिएगा ब्लैंक प्रेजेंटेशन, इसके ऊपर क्लिक करने से क्या होगा, आप एक बिल्कुल ब्लैंक फाइल एक्सेल की सॉरी पावर पॉइंट की वो आप क्रिएट कर सकते हैं। मैं इसी के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, साथ कुछ टेम्पलेट्स वगैरह भी आ रही हैं, इसकी डिस्कशन हम बाद में करेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले हम करते हैं ब्लैंक प्रेजेंटेशन, इसके ऊपर क्लिक कर दिया। तो ब्लैंक प्रेजेंटेशन जैसे मैंने किया तो एक खाली पावर पॉइंट की फ़ाइल आपके सामने ओपन हो चुकी है, ब्लैंक फाइल। और टाइटल बार के ऊपर अगर आप आके देखें तो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है प्रेजेंटेशन वन और साथ पावर पॉइंट। पावर पॉइंट तो सॉफ्टवेयर का नाम है और उसमें जो फाइल ओपन हुई हुई है उसका नाम खुद ही पावर पॉइंट ने रख दिया हुआ है प्रेजेंटेशन वन। इस फाइल को जब हम सेव करेंगे इसकी लोकेशन भी बता देंगे और इसका हम नाम भी चेंज कर सकते हैं। राइट साइड पे वही बटन है जो हम पहले से देख चुके हुए हैं और ये रिबन को हाइड या डिस्प्ले करने से रेलिवेंट ऑप्शन है और लेफ्ट साइड पे क्विक एक्सेस टूल बार है और ये नीचे टैब्स हैं सारी की सारी और नीचे रिबन है। रिबन के बाद नीचे आए तो बेटा ये जो चीज़ है ये स्लाइड कहलाती है। ये जो चीज़ आपके सामने यहाँ पे नज़र आ रही है राइट साइड पे ये आ, ये स्लाइड कहलाती है, एक स्लाइड ये वाली।
और इसी स्लाइड का लेफ़्ट साइड पे आपको एक शॉर्ट व्यू नज़र आ रहा है। ये इसी स्लाइड का शॉर्ट व्यू है यहाँ पे, इसे थंबनेल व्यू कहते हैं, थंबनेल। थंबनेल व्यू है ये, शॉर्ट करके नज़र आ रहा है और राइट साइड पे उसका आपको नॉर्मल व्यू नज़र आ रहा है, यहाँ पे डिटेल्स मौजूद है। इस पर आप डाटा ऐड कर सकते हैं और इसमें हम इमेजेस वगैरह ऐड कर सकते हैं, जो भी हमने टेबल्स बनाने हैं, चार्ट्स इंसर्ट करने हैं, कुछ भी हम जो भी करना चाहें इस पर हम करेंगे। तो ये स्लाइड कहलाती है। उसके बाद बॉटम पे आएँ तो ये स्टेटस बार, इसमें अगर आप देखें तो लेफ़्ट साइड पे बिल्कुल बॉटम पे कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे लिखा हुआ है स्लाइड वन ऑफ वन, यानी अभी फ़िलहाल हम हमने जो फाइल क्रिएट की है उसके अंदर एक ही स्लाइड अवेलेबल है। स्लाइड से मुराद एक ही पेज अवेलेबल है। हम फर्दर और भी पेजेस ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। राइट साइड पे आते हैं, ये लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपको नोट्स। तो इस पर क्लिक करने से क्या होगा, इसी स्लाइड के नीचे एक छोटा सा एरिया आपके सामने ओपन हो जाएगा जिसमें हम नोट्स भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिएगा नीचे ये वाला एरिया आपके सामने विजिबल हो गया, क्लिक टू ऐड नोट्स। इसमें ये जो एरिया है इसको आप एक तो ये कि आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, देखिएगा ऊपर स्लाइड का एरिया कम हो गया, नीचे नोट्स का जो एरिया वो ज़्यादा हो चुका है। नोट्स यहाँ पे ऐड जो कर सकते हैं उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसको याद रखिएगा। <coughs> जो प्रेजेंट करने वाला बंदा है, प्रेजेंटर है, जिसने ऑडियंस को प्रेजेंटेशन देनी है, वो यहाँ पे जो चीज़ें मेंशन करेगा यहाँ पे स्लाइड के ऊपर, वो तो ऑडियंस को नज़र आएंगी। यानी ये जो स्लाइड हम बनाएंगे फिर इसको हम क्या करते हैं, रन करते हैं। प्रेजेंटेशन को जब हम रन करते हैं तो ये जो स्लाइड के ऊपर जो कुछ लिखा होता है वो नज़र आ रहा होता है ऑडियंस को, व्यूअर्स को। और नीचे नोट्स पेन के अंदर ये नोट्स का जो एरिया है इसके अंदर प्रेजेंटर अपनी ज़रूरत के लिए, अपनी याद दहानी के लिए, अपनी रिमेम्बरेंस के लिए कुछ नोट्स लिख लेता है कि मैंने इस स्लाइड के ऊपर जो कुछ मेंशन किया हुआ उसके मतलब क्या क्या चीज़ें मैंने एक्सप्लेन करनी है। तो अपने कुछ नोट्स यहाँ पे लिख सकता है कि मैंने इसके मुतल्लिक फर्स्ट स्लाइड के ऊपर जो चीज़ें मैंने मेंशन की हुई है उसके मुतल्लिक मैंने ये ये चीज़ें, ये डिटेल्स मेंशन करनी है। तो यहाँ जो भी फैक्ट्स वगैरह उसमें लिखने हैं, कोई डिटेल्स लिखनी है, वो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो ये नोट्स का जो एरिया है असल में प्रेजेंटर के अपने लिए। तो दोबारा क्लिक करेंगे तो नोट्स गायब हो जाएंगे और आपके सामने सिर्फ स्लाइड विजिबल हो जाएगी। उसके साथ कुछ कमेंट्स की ऑप्शन है, फिर आगे डिफरेंट व्यूज़ हैं। आ, इसी स्लाइड को इसी स्लाइड को देखने के डिफरेंट व्यूज़ हैं, इसको हम साथ देख लेते हैं। देखिएगा डिफरेंट व्यूज़ के नाम आ रहे हैं। अभी फ़िलहाल जो आपको नज़र आ रहा है नॉर्मल व्यू है, फिर उसके बाद स्लाइड सॉर्टर व्यू है। स्लाइड सॉर्टर व्यू में आ, क्या होता है कि आपकी स्लाइड छोटी छोटी आपको नज़र आती हैं और फिर आप उनका सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं। आपने स्लाइड मिसाल के तौर पर एक फ़ाइल के अंदर आपने दस स्लाइड्स बना दी, स्लाइड नंबर वन टू थ्री, और वो यहाँ पे आपको नज़र आ रही होंगी लेफ़्ट साइड पे। ये वन है, ये देखिए साथ वन लिखा हुआ है, और अगर आप ऐड करेंगे यहाँ पे आ जाएगी टू थ्री फोर ऑनवर्ड, यहाँ पे चलती रहेंगी लेफ़्ट साइड पे इस के अंदर। तो आप जिस स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे उसकी डिटेल फिर यहाँ पे आपको वो बड़ी होकर यहाँ पे नज़र आएगी। फुल पेज यहाँ पे नज़र आएगा, थंबनेल व्यू लेफ्ट साइड पे नज़र आएगा। तो अगर आप सीक्वेंस चेंज करना चाहते हैं, आपने दस स्लाइड्स यहाँ पे बना ली वन टू थ्री फोर ऑनवर्ड, और आप ये चाहते हैं जो एट नंबर स्लाइड है मैं इसे टू नंबर पे लेके आना चाह रहा हूँ, या फाइव नंबर पे जो है इसको मैं टेन नंबर पे लेके जाना चाह रहा हूँ, बिल्कुल आखिर पे लेके जाना चाह रहा हूँ। तो ये आप इस तरीके से जो अरेंजमेंट करना चाह रहे हैं, सॉर्टिंग करना चाह रहे हैं, वो आप इस व्यू में आके कर सकते हैं। इसकी डिटेल इंशाल्लाह हम बाद में जैसी चैप्टर के अंदर ये चीज़ें आएंगी फिर देखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट रीडिंग व्यू है, इसके ऊपर क्लिक करके यही जो स्लाइड आपको छोटी नज़र आ रही है ये पूरे पेज पे, पूरी स्क्रीन पे आ जाएगी और उसमें फिर आप इसका बिग व्यू देख सकते हैं। रीडिंग पर्पज़ के लिए आमतौर पे इस पर क्लिक किया जाता है। नेक्स्ट जो है वो स्लाइड शो है। जब आप अपनी प्रेजेंटेशन तैयार कर लें, सानी सारा उसमें डाटा भी ऐड कर लें, इमेजेस भी, एनिमेशन भी लगा दें, फिर आप देखना चाहते हैं जब मैं इसे रन करूँगा, स्टार्ट करूँगा तो ऑडियंस के सामने कैसे नज़र आएगी, कौन सी चीज़ कैसे मूव होती हुई स्लाइड के ऊपर नज़र आएगी। तो आप स्लाइड शो पे क्लिक कर देंगे तो ये स्लाइड शो स्टार्ट हो जाएगा। स्लाइड शो का मतलब क्या कि जैसे ही जैसे ये ऑडियंस के सामने आपने प्रेजेंट करनी है उसी व्यू के अंदर आपको ये नज़र आना शुरू हो जाएगी। राइट साइड पे ये जूम की ऑप्शन है, इन जूम के ऑप्शन को भी आप जूम यूज़ करके तो इस स्लाइड के व्यू को कम ज़्यादा कर सकते हैं। राइट साइड पे fit slide to current window, इसके ज़रिए से आप क्या कर सकते हैं कि इसके ऊपर क्लिक करके ये देखिएगा, अभी तो फ़िलहाल ये पहले से ही ऑप्शन सिलेक्टेड ही है, यानी एक पेज के ऊपर ये आपको नज़र आ रही है। तो अगर आपने इसका व्यू कम किया हुआ है तो ये देखिएगा, इसका व्यू अगर मैं कम कर दूँ, जूम कम कर दूँ, तो अब अब इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये वाली बिल्कुल कॉर्नर वाली fit slide to current window, तो ये करंट विंडो तक फैल जाएगी करंट स्लाइड। इस पर क्लिक कर देंगे तो ऐसे ही हो जाएगी। तो बेटा ये कुछ ऑप्शन है नीचे जो आ रही हैं स्टेटस बार में, बुक में बहुत ज़्यादा डिटेल में ये डिस्कस नहीं की गई, ये जो आपको मैंने ओवरव्यू दिया है इसे आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट एरिया की तरफ चलते हैं। ये तो था एक ब्लैंक फाइल, एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन आपने क्रिएट करनी है तो कैसे करनी है। जस्ट आप स्टार्ट बटन पे जाएं विंडो के और पावर पॉइंट को स्टार्ट कर दें, फिर उसमें ब्लैंक फाइल, ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक कर दें तो आपके सामने ये ब्लैंक फाइल ओपन हो जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ आते हैं, ये देखिएगा उसने यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आपने ब्लैंक फाइल क्रिएट करनी है तो पावर पॉइंट को रन करेंगे, उसके बाद यहाँ से आके आप ब्लैंक प्रेजेंटेशन वाली ऑप्शन को यूज़ कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है heading number 2.2, open a presentation from recent और एग्जिस्टिंग फाइल। आपने पहले से बना के कुछ प्रेजेंटेशन रखी हुई हैं, उनमें से अगर आपने कुछ ओपन करनी है तो बिल्कुल वही तरीका है जो एक्सेल वर्ड में हम लर्न कर चुके हुए हैं कि आप फाइल टैब में जाएंगे और ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन वाली ऑप्शन के ज़रिए से आपने पहले से जो बना के फाइल्स किसी फोल्डर में सेव की होती हैं उनमें से किसी फाइल को ओपन कर सकते हैं। तो अभी आपके सामने परफॉर्म कर, कर देता हूँ। फाइल टैब में आए हम, फाइल टैब के बाद ये ओपन के ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो राइट साइड पे आप उससे बता देंगे। <coughs> फर्दर राइट साइड पे हैं तो ये देखिएगा आपने जो रिसेंटली फाइल्स ओपन की हुई हैं, यूज़ की हुई हैं, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे नज़र आ रही है, रिसेंट फाइल्स। ये देखिएगा ये रिसेंट के नाम से ऑप्शन क्लिकड है और राइट साइड पे वो ऑप्शन आ रही हैं, वो फाइल्स आ रही हैं जिनको आपने रिसेंटली यूज़ किया हुआ है। और आप इनमें से किसी को पिन भी कर सकते हैं, ये ऑप्शन भी हम पहले देख चुके हुए हैं कि पिन आपने कैसे करना है। पिन करने से क्या होगा, ये फाइल टॉप पे आके फिक्स हो जाएगी।
रिसेंट फोल्डर्स को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। रिसेंटली आपने जिन फोल्डर्स को एक्सेस किया हुआ है उनमें से आप किसी को दोबारा ओपन करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आ जाएँ। तो किसी भी फाइल को यहाँ से भी रिसेंट फाइल ओपन करनी है यहाँ पे आ जाएँ, अदरवाइज़ आपने कहीं से ब्राउज़ करनी है, किसी फोल्डर में रखी हुई है वहाँ से फाइल को एक्सेस करना है, ब्राउज़ कर लें और ब्राउज़ करने के बाद रेलिवेंट फोल्डर में आ जाएँ और उसके बाद फाइल पे क्लिक करें। जैसे मैं फ़र्ज़ करनी है प्रेजेंटेशन टू है, इस पर क्लिक करता हूँ और ओपन। ये प्रेजेंटेशन टू के नाम से एक फ़ाइल ये मेरे सामने ओपन हो चुकी हुई है। ऐसे आप किसी भी एग्जिस्टिंग फाइल को ओपन कर सकते हैं जो आपने पहले से यूज़ की हुई है। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं, base a new presentation on PowerPoint template. ये भी बेटा वैसी ऑप्शन है कि आपने अगर बिल्कुल ब्लैंक प्रेजेंटेशन नहीं बनानी, बल्कि आप ये चाहते हैं कि पहले से कुछ रेडीमेड बनी हुई आपके पास फ़ाइल हो जिसमें से आप जिसमें आप अपनी मर्ज़ी से कुछ अमेंडमेंट्स करके तो उसको फिर यूज़ कर लें, तो आप टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं। टेम्पलेट क्या होती है? एक प्री फॉर्मेटेड प्रेजेंटेशन डिज़ाइन होता है। प्री फॉर्मेटेड एक फ़ाइल होती है जिसमें पहले से कोई डिज़ाइन भी मौजूद है, डाटा भी कुछ मौजूद है, आप उसमें फर्दर अमेंडमेंट्स कर सकते हैं। तो आप टेम्पलेट को कैसे यूज़ करेंगे, इसके लिए हम आते हैं यहाँ पे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को पहले रन कर लेते हैं। फाइल टैब में आएंगे और न्यू में, ये देखिएगा लेफ्ट साइड पे न्यू में आ गए। न्यू में अगर आप आएँ तो राइट साइड पे आप देखिएगा आपको डिफरेंट ऑप्शंस नज़र आ रही हैं। ब्लैंक प्रेजेंटेशन भी है, ब्लैंक फाइल ओपन करनी है तो ये ओपन कर लें, और अगर आपने टेम्पलेट्स यूज़ करनी है, पहले से जो बनी हुई फाइल्स हैं वो नीचे यहाँ पे मौजूद हैं। ये देखिएगा काफ़ी ज़्यादा ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये कुछ बने बनाए डिज़ाइंस हैं, इसमें कुछ डाटा सैम्पल बेसिस पे होगा तो आप उसे फिर अपनी मर्ज़ी से चेंज भी कर सकते हैं और यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। सर्च बॉक्स के अंदर आप आके मिसाल के तौर पर आप ये लिखना चाह रहे हैं, आ, मैंने कॉलेज की ओरिएंटेशन देनी है स्टूडेंट्स को, तो ओरिएंटेशन के नाम से लिख लें या और सेल्स प्रेजेंटेशन के नाम से लिख लें, जो भी आप सर्च करना चाह रहे हैं यहाँ पे वर्ड लिख दें तो नीचे फिर वो आ, उससे रेलिवेंट जितनी भी टेम्पलेट्स अवेलेबल होंगी online वो अवेलेबल हो जाएंगी, यहाँ पे विजिबल हो जाएंगी। उनमें से किसी पे भी आप क्लिक करके देखिएगा, मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, जैसे ये वाली ऑप्शन है इस पर क्लिक किया तो ये हमारे सामने ये ओपन हो चुकी है। अब आप क्या करेंगे, क्रिएट। जैसे ही क्रिएट करेंगे तो ये असल में ये online पड़ी हुई है माइक्रोसॉफ्ट वालों के वेबसाइट पे, वहाँ से ये डाउनलोड होगी और डाउनलोड होके आपके सामने ओपन हो जाएगी। ये देखिए इसका डाउनलोड साइज़ भी लिखा हुआ है। क्रिएट किया तो अब ये हमारे सामने विजिबल हो चुकी हुई है। इसमें फिर हम क्या कर सकते हैं, अपना डाटा वगैरह जो भी आपने ऐड करना है, टाइटल देना वो यहाँ पे लिख लें और ऑनवर्ड जो कुछ भी लिखना है लिख लें, और फर्दर भी आप इसमें लेफ्ट साइड पे स्लाइड्स ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, टेम्पलेट को यूज़ करके आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप बिल्कुल ब्लैंक प्रेजेंटेशन यूज़ करें, आप टेम्पलेट यूज़ कर लें। उसके बाद नेक्स्ट जो है इसमें ये देखिएगा लिखा हुआ है using templates can remove much of the setup and design effort where a template already exist that suits your needs. तो टेम्पलेट्स को यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, सेटअप एंड डिज़ाइन एफर्ट जो आपकी उसको आप सेव कर सकते हैं, टाइम सेव कर सकते हैं आप अपना, और आपकी जो एफर्ट्स लगनी थी डिज़ाइन करने में वो आप सेव कर सकते हैं, वो पहले से बने बनाए डिज़ाइन मौजूद होते हैं। Furthermore, it will uh, help achieve consistency in the look and in the look and feel of your presentations. इससे क्या होगा कि आपकी प्रेजेंटेशन की लुक एंड फील जो है, उसकी प्रोफेशनल लुक जो है वो एक जैसी हो जाएगी, क्योंकि जो टेम्पलेट्स होती हैं वो पहले से डिज़ाइंड होती हैं। जैसे ही आप उसमें नई स्लाइड ऐड करेंगे, एक स्लाइड पहले से आ रही है, नई स्लाइड ऐड करेंगे, उसका कलर कम्बिनेशन, फ़ॉन्ट का स्टाइल भी वैसे ही होगा जैसा पहली स्लाइड का है, तो उसकी लुक एंड फील वो सिमिलर चल रही होती है, फिर उसमें कंसिस्टेंसी होती है। तो ये इसने आपको बता दिया कि आप न्यू में आके फाइल, फाइल टैब में आके न्यू पे क्लिक करेंगे, न्यू वाली ऑप्शन पे, वहाँ से फिर आप क्या कर सकते हैं, ब्लैंक प्रेजेंटेशन भी आप ओपन कर सकते हैं और टेम्पलेट भी ओपन कर सकते हैं। इसमें पर्सनल टेम्पलेट का भी एक फोल्डर, अगर आपने ख़ुद से टेम्पलेट्स बना के सेव की हुई हैं तो वो भी पर्सनल टेम्पलेट्स के नाम से एक लिंक होगा, उसमें अवेलेबल होंगी। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हैं कि जो पहले से अवेलेबल या विजिबल टेम्पलेट्स हैं उनमें से किसी पे क्लिक करके डाउनलोड करके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो लिखा हुआ है कि आपने ख़ुद से टेम्पलेट बना के किस तरीके से सेव करनी है, उसको हम इंशाल्लाह अभी डिस्कस करेंगे। Create and edit your own template. आपने अपनी एक फ़ाइल को पावर पॉइंट के अंदर आपने एक फ़ाइल क्रिएट की, उसको आप टेम्पलेट के तौर पे सेव करना चाह रहे हैं ताकि टेम्पलेट्स के फोल्डर में जाके वो सेव हो जाए और फर्दर फ्यूचर में आप जब भी उसे यूज़ करना चाहें उसकी कॉपी ओपन करके आप यूज़ कर लें। तो इसके लिए तरीका ये है कि आप सबसे पहले क्या करेंगे, पावर पॉइंट को स्टार्ट करेंगे और उसमें आप एक फ़ाइल क्रिएट कर लेंगे। उस फाइल में जो आपने डिज़ाइनिंग करनी है, जो हेडिंग सब हेडिंग्स वगैरह देनी है वो आप दे लेंगे। और उसके बाद आ, क्या करेंगे, फाइल टैब में आ जाएंगे, देखिएगा फाइल टैब, और उसके बाद सेव एज, सेव एज में आके हम क्या करेंगे, ब्राउज़, और यहाँ पे आके हमने क्या करना है, ये देखिएगा सेव एज टाइप में आके पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन लिखा हुआ है। कोई भी जब आप फाइल बनाते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के अंदर जो भी आप फाइल बनाते हैं उसे मैंने आपको बताया प्रेजेंटेशन कहते हैं। तो वो फाइल पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के तौर पर नॉर्मली सेव होती है। जैसे एक्सेल की फाइल एक्सेल वर्कबुक के तौर पर सेव होती है और वर्ड की फाइल वर्ड डॉक्यूमेंट के तौर पर सेव होती है। तो पावर पॉइंट की file by default PowerPoint presentation के तौर पे सेव होगी, उसकी टाइप ये होगी। हम यहाँ से आके इसको टेम्पलेट कर देंगे। ये देखिएगा, यहाँ से देखते हैं टेम्पलेट कहाँ पे अवेलेबल है।
पावर पॉइंट टेम्पलेट, ये देखिएगा ये विजिबल हो गई है पावर पॉइंट टेम्पलेट। इस पर क्लिक किया, जैसे इस पर क्लिक किया तो ये देखिए ऊपर कस्टम ऑफिस टेम्पलेट्स का जो फोल्डर है वो आपके सामने विजिबल हो गया। आमतौर पे जब आप यहाँ से आके सेव एज टाइप में टेम्पलेट वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो ऊपर कस्टम ऑफिस टेम्पलेट्स का फोल्डर खुद ही हाजिर हो जाता है, यानी उसको पता चल जाता है कि आप फाइल को टेम्पलेट के तौर पे सेव करना चाह रहे हैं। और इस फोल्डर में ही आपने सेव करना है, क्योंकि इस फोल्डर में सेव करेंगे तो फिर वो पर्सनल टेम्पलेट से जाके आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप किसी और फोल्डर में सेव कर देंगे तो टेम्पलेट के तौर पर सेव तो हो जाएगी, लेकिन वो न्यू में जाके और पर्सनल का जो लिंक बनता है उसमें आपको वह नज़र नहीं आएगी। तो इसे हम सेव कर रहे हैं। इसका नाम हम प्रेजेंटेशन वन की बजाय इसका नाम रख देते हैं पावर पॉइंट टेम्पलेट, और इसका नाम रख देते हैं power point template one. Power point template one मैंने इसका नाम रख दिया, या जस्ट टेम्पलेट कर लेते हैं। सेव करेंगे इसे, ये आ, सेव हो चुकी हुई है। अब इसको मैं कर रहा हूँ क्लोज़। इसको देखते हैं कि ये टेम्पलेट कहाँ पे सेव हुई है। फाइल में आके ओपन में, आ, न्यू में आते हैं। न्यू में न्यू पे आके देखिएगा ये यहाँ पे दो ऑप्शन अब बन चुकी हुई हैं। ऑफिस के नाम से भी है, यानी जो ऑफिस की टेम्पलेट्स हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वालों की अपनी बनाई हुई जो टेम्पलेट्स हैं जिसमें से ज़्यादातर online अवेलेबल हैं वो तो यहाँ पे हैं, और अगर आपने अपनी पर्सनल टेम्पलेट्स बनाई हुई देखनी है तो यहाँ पे आपको नज़र आ जाएंगे। देखिएगा पावर पॉइंट टेम्पलेट आपको यहाँ पे नज़र आ रही है जो अभी हमने सेव की है। तो यहाँ से आप अपनी बनाई हुई टेम्पलेट को एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद बेटा नेक्स्ट एरिया की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट आपने अपनी टेम्पलेट कैसे क्रिएट करनी है, उसके बाद उसको एडिट कैसे करना है। एडिट योर ऑन टेम्पलेट, ये देखिएगा next heading edit your own template. तो उसमें एडिट करने का तरीका ये कि आप सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपनी टेम्पलेट को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के लिए आपने क्या करना है, फाइल टैब पे क्लिक करके उसके बाद ओपन वाली ऑप्शन में आना है। ओपन वाली ऑप्शन में आके अपनी फ़ाइल को आप जो आपने टेम्पलेट के तौर पे सेव की हुई है उसका फोल्डर ओपन करके उस पर क्लिक करके ओपन कर लेंगे। वो ओरिजिनल टेम्पलेट आपके सामने ओपन हो जाएगी। फिर आप जो अमेंडमेंट उसमें करना चाहें करके सेव कर दें। तो ये प्रोसीजर यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको मैं परफॉर्म कर देता हूँ आपके सामने। अभी तो हमने ये टेम्पलेट ही ओपन की हुई है, मैं इसे बंद कर रहा हूँ। पावर पॉइंट दोबारा से स्टार्ट किया और उसमें मैंने अभी ब्लैंक प्रेजेंटेशन स्टार्ट कर ली। ये मेरे सामने एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन ही देखिएगा, प्रेजेंटेशन वन के नाम से। अब हम क्या करना चाह रहे हैं, वो जो फाइल हमने पावर पॉइंट टेम्पलेट के नाम से सेव की थी उसे ओपन करके उसमें कुछ अमेंडमेंट्स करना चाह रहे हैं। तो फाइल में आएंगे और ओपन वाली ऑप्शन में जाएंगे। न्यू वाली ऑप्शन में याद रखिएगा, न्यू वाली ऑप्शन में जाके पर्सनल से यहाँ पे आके हम उस टेम्पलेट को ओपन करेंगे तो ओरिजिनल टेम्पलेट ओपन नहीं होगी, बल्कि उसकी एक कॉपी ओपन होगी, क्योंकि पावर पॉइंट समझ रहा है कि आप टेम्पलेट जो है उसके ज़रिए से एक नई फाइल क्रिएट करना चाह रहे हैं, क्योंकि आप न्यू वाली ऑप्शन में आए हुए हैं। लेकिन ओपन वाली ऑप्शन के ज़रिए से ओरिजिनल फाइल ही ओपन होगी। तो यहाँ पे आके ओपन, ब्राउज़ कर लेंगे। यहाँ पे अगर रिसेंट में आपको नज़र आ रही है तो यहाँ से भी आप एक्सेस कर सकती हैं, देखिएगा पावर पॉइंट टेम्पलेट, अदरवाइज़ ब्राउज़ में आ जाएँ और ब्राउज़ में आके आपने क्या करना है, कस्टम ऑफिस टेम्पलेट्स के नाम से जो फोल्डर है इसको आपने अपने सामने विजिबल कर लेना है, यानी जहाँ पे आपने टेम्पलेट को सेव किया हुआ है। अगर यहाँ विजिबल नहीं है इसको ब्राउज़ कर लीजिएगा, ये सी ड्राइव में होता है, सी ड्राइव में आ, ये अवेलेबल होता है। ये देखिएगा सी ड्राइव यूज़र्स और फिर आगे आपका नाम, फिर डॉक्यूमेंट्स के अंदर सी ड्राइव में डॉक्यूमेंट्स के नाम से जो फोल्डर है उसके अंदर ये फोल्डर अवेलेबल होता है कस्टम ऑफिस टेम्पलेट्स के नाम से। तो ये मैंने ओपन किया, इसमें देखें पावर पॉइंट टेम्पलेट के नाम से वही फाइल अवेलेबल है। इसको हम यहाँ पे आके ओपन कर लेंगे, वही फाइल आपके सामने ओपन है, आप इसमें जो अमेंडमेंट करना चाहें वो आप कर लें और उसके बाद सेव करके फिर इसे आप क्लोज़ कर दें। नेक्स्ट बेटा ये जो पेज नंबर है 353, इसको नोट कर लीजिएगा अपने पास। पेज नंबर 353 पे एक टॉपिक डिस्कस हुआ हुआ है, slide master and place holders. इसको हम इंशाल्लाह इस चैप्टर के एंड पे जाके डिस्कस करेंगे। जब हम अपनी पावर पॉइंट की डिस्कशन को मुकम्मल कर लेंगे उसके ऊपर जाके फिर एंड पे जाके हम इंशाल्लाह इसको डिस्कस करेंगे, slide master and place holder. Slide master क्या होता है ये आगे भी यहाँ पे इसकी डिटेल डिस्कशन है जो कि अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, अभी समझ नहीं आएगी, इसको बाद में इंशाल्लाह करेंगे। और स्लाइड मास्टर की डिस्कशन आगे भी टॉपिक्स में थोड़ी थोड़ी है, वहाँ पे भी आप इग्नोर कर दीजिएगा। जब हम इंशाल्लाह एंड पे जाके इसको डिस्कस करेंगे फिर ये चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी स्लाइड मास्टर क्या होता है। ये 353 से ऑनवर्ड ये डिस्कशन चल रही है। आ, मैं आपको पेज नंबर बता देता हूँ, वहाँ तक आपने फ़िलहाल इसको इग्नोर कर देना है। पेज नंबर 359 तक, यहाँ तक इसकी डिस्कशन है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है that is inserting and editing text based content. अब यहाँ से हमारी डिस्कशन स्टार्ट हो रही है कि आपने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो बनाई है उसमें फ़िलहाल एक ही स्लाइड आपको नज़र आ रही है, उसमें आपने डाटा कैसे ऐड करना है, उसमें आपने फॉर्मेटिंग कैसे करनी है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे inserting and editing text based content के अंदर ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं। हेडिंग नंबर थ्री, इसमें सेक्शन ओवरव्यू में देखिएगा कि <clears throat> इंट्रोडक्शन है, फिर add text to a place holder और टेक्स्ट बॉक्स, फिर शेप्स वगैरह इंसर्ट करना, बुलेट्स नंबर्स लगाना, इंडेंट्स यानी स्पेस थोड़ी सी देना किसी लिस्ट को, कलर्स वगैरह फॉर्मेटिंग करना यानी सुपर स्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, कैपिटलाइजेशन, ये वही चीज़ें हैं जो हमने वर्ड में पढ़ी हुई हैं। Changing the direction of text, text की डायरेक्शन आपने चेंज करनी है, फ़ॉन्ट्स अप्लाई करनी है, पैराग्राफ की सेटिंग्स, ऑटो फिट और ये फाइंड एंड रिप्लेस। बेटा ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। इसमें से ज़्यादातर ऑप्शन तो वही हैं जो आपने वर्ड के अंदर पढ़ी हुई हैं। फ़ॉन्ट और जो पैराग्राफ का ग्रुप अपने वर्ड में पड़ा हुआ है होम टैब में, उससे मिलती जुलती ये ऑप्शन हैं, तो इसको इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे।
3.1 हेडिंग इसमें इंट्रोडक्शन है और इंट्रोडक्शन में उसने इन्हीं सारी चीज़ों को जो इस ओवरव्यू के अंदर उसने यहाँ चीज़ें मेंशन की हुई हैं, इसी के लिए दोबारा है और आगे डिस्क्रिप्शन है कि इन ऑप्शन को यूज़ करके आप क्या काम कर सकते हैं। ये राइट साइड पे थोड़ा उसको एक्सप्लेन किया गया। तो हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे आके add text to a place holder और टेक्स्ट बॉक्स। पहले इसको समझते हैं, ये प्लेस होल्डर क्या होता है, टेक्स्ट बॉक्स क्या होता है, इसको हम देखते हैं। Adding text to a place holder, first option ये है। सबसे पहले तो हम बेटा अंडरस्टैंड करेंगे कि प्लेस होल्डर क्या होता है। प्लेस होल्डर क्या होता है। यहाँ पे स्लाइड में आते हैं हम, पावर पॉइंट स्टार्ट किया, ब्लैंक प्रेजेंटेशन हमारे सामने ओपन हो चुकी है। जब हम प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं यानी प्रेजेंटेशन को ओपन करते हैं, फाइल को क्रिएट करते हैं, तो उसमें भी देखिएगा ये एक स्लाइड आपके सामने आ जाती है, इसको हम स्लाइड कहते हैं। स्लाइड के ऊपर ये पहले से ही आ, कुछ बॉक्सेस अवेलेबल होती हैं जिसमें कुछ लिखा भी हुआ है, click to add title, click to add subtitle. ये जो बॉक्सेस होते हैं, डॉटेड बॉक्सेस जो होते हैं, इनको हम प्लेस होल्डर्स कहते हैं। इन्होंने प्लेस होल्ड की हुई है टेक्स्ट लिखने के लिए, इन्हें हम प्लेस होल्डर्स कहते हैं। और ये जो दरमियान में आपके पास लिखी हुई आ रही है क्लिक टू ऐड टाइटल, ये जो यहाँ पे नज़र आ रही है आपको, ये प्रिंटेबल नहीं होती, ये जस्ट आपकी गाइडेंस के लिए होती है। इसके ऊपर क्लिक जब हम करेंगे अपनी टेक्स्ट लिखने के लिए तो ये गायब हो जाएगी और आप फर्दर यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम फ़र्ज़ करें मैं rise का इंट्रोडक्शन देने के लिए एक फाइल जो है प्रेजेंटेशन हम डेवलप करने जा रहे हैं। हम साथ साथ इसमें स्लाइड्स भी ऐड करेंगे और उसके ऊपर कंटेंट्स भी ऐड करेंगे, फिर उसमें देखेंगे इनको फॉर्मेट कैसे करना है और सारी ऑप्शन को कैसे यूज़ करना है। तो हम rise का इंट्रोडक्शन देने जा रहे हैं। rise कॉलेज है, उसकी ब्रांचेस हैं, उसके कोर्सेज़ हैं और क्या डिटेल्स हैं, वो सारी हम यहाँ पे कुछ स्लाइड्स बना के उस पर लिखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख देते हैं rise स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी और उसके बाद क्लिक टू ऐड सब टाइटल, यहाँ पे आके हम लिख देते हैं लाहौर कैंपस। ये देखिएगा वो जो पहले से टेक्स्ट लिखी हुई आ रही थी वो गायब हो चुकी है। एक बात आपने बेटा ये याद रखनी है कि ये आपको जो प्लेस होल्डर्स नज़र आ रहे हैं ना, ये बॉक्सेस, डॉटेड बॉक्सेस, इनके अंदर ही आप कुछ लिख सकते हैं। इसके बाहर ये देखिए इस साइड पे आप कुछ नहीं लिख सकते। लिखना अगर आपने है तो वो बॉक्सेस के अंदर ही लिखना है। तो ये देखिएगा ये हमने प्लेस होल्डर के अंदर टेक्स्ट लिख दिया है और यहाँ पे भी हमने टेक्स्ट ऐड कर दिया। इसके अलावा फ़र्ज़ करें आप यहाँ पे कुछ लिखना चाह रहे हैं तो आ, क्योंकि ये प्लेस होल्डर्स आमतौर पे रेडी यानी पहले से अवेलेबल होते हैं। प्लेस होल्डर्स किसी भी स्लाइड के ऊपर पहले से अवेलेबल जो बॉक्सेस होते हैं उन्हें प्लेस होल्डर्स कहा जाता है। इसके अलावा अगर आप किसी और जगह पे टेक्स्ट लिखना चाह रहे हैं खाली जगह पे, तो फिर आप टेक्स्ट बॉक्सेस ऐड कर सकते हैं। टेक्स्ट बॉक्स कहाँ से ऐड होंगे? होम टैब के अंदर ये देखिएगा शेप्स, और शेप्स वाली ऑप्शन, ये जो ड्राइंग का ग्रुप है, ड्राइंग के ग्रुप में ये शेप्स की ऑप्शन, शेप्स का मेन्यू, इसमें फर्स्ट ऑप्शन ये वाली आपको छोटी सी नज़र आ रही है टेक्स्ट बॉक्स, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ आके आप कहीं भी टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे ऐसे। ये देखिएगा टेक्स्ट बॉक्स मैंने ड्रॉ कर लिया। आप लिखने के लिए आप इसमें टाइपिंग कर सकते हैं। टेक्स्ट बॉक्स और प्लेस होल्डर में थोड़ा फ़र्क है। प्लेस होल्डर जो है वो डिफ़ॉल्ट बॉक्सेस होते हैं जो किसी भी स्लाइड के ऊपर पहले से आ रहे होते हैं। टेक्स्ट बॉक्सेस आप खुद ऐड कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे हमने इसको ऐड किया और उसके बाद जो भी आपने यहाँ लिखना है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंट्रोडक्शन ऑफ rise. ये जो भी हमने लिखना है वो लिखना है वो हम यहाँ पे ऐसे लिख देंगे। लें जी, अब इसको हम सेव कर लेते हैं पहले, ताकि इसमें फर्दर जो कुछ भी हम ऐड करें वो साथ साथ सेव होता रहे। सेव किया इसको और इसको मैं ब्राउज़ करता हूँ। ब्राउज़ करके इसे हम डेस्कटॉप पे सेव कर देते हैं। इसका नाम rise स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी ही है और इसे सेव कर दिया हमने फ़ाइल को। अभी फ़िलहाल इसमें एक स्लाइड है। बाय डिफ़ॉल्ट जब भी हम प्रेजेंटेशन क्रिएट करते हैं, प्रेजेंटेशन से मुराद क्या, पावर पॉइंट की फ़ाइल क्रिएट करते हैं, ब्लैंक फाइल ओपन करते हैं, उसमें एक ही स्लाइड होती है और इस स्लाइड की जो ओरिएंटेशन है वो लैंडस्केप होती है यूँ, यानी वर्ड में तो ऐसे होता है पेज, एक ही पेज आ रहा होता है और वो यूँ होता है, पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में होता है। लेकिन पावर पॉइंट की जो स्लाइड, एक स्लाइड आपको नज़र आ रही है, ये बाय डिफ़ॉल्ट यूँ लैंडस्केप होती है। चेंज आप कर सकते हैं प्रिंट सेटिंग में जाके, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये इसकी ओरिएंटेशन लैंडस्केप होती है। तो इसमें हमने ऐसी टेक्स्ट ऐड कर दी। इसके बाद लेफ्ट साइड पे देखिएगा इसी का थंबनेल व्यू आपको नज़र आ रहा है, शॉर्ट व्यू आपको नज़र आ रहा है आ, ये लेफ्ट साइड पे। इसमें हम फर्दर भी स्लाइड्स ऐड कर सकते हैं। ये तो एक पेज है, इसके ऊपर हमने सिर्फ टाइटल लिख दिया, rise का नाम लिख दिया, लाहौर कैंपस लिख दिया। अब फर्दर फ़र्ज़ करें हम बताना चाह रहे हैं लाहौर कैंपस में कितने, लाहौर के अंदर, लाहौर के अंदर कितने कैंपसेस हैं, उन कैंपसेस की अलग अलग डिटेल्स बताना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हम नेक्स्ट एक स्लाइड ऐड कर लेंगे। यहाँ पे स्लाइड ऐड करके उस पर हम डिटेल मेंशन करेंगे। कोर्सेज़ की डिटेल बतानी है तो एक नेक्स्ट स्लाइड ऐड कर लेंगे। इस तरीके से ऑनवर्ड जो भी हमने डाटा लिखना है, जो भी टॉपिक्स वगैरह हमने एक्सप्लेन करने हैं, उसके लिए हम नेक्स्ट स्लाइड्स ऐड करते रहेंगे। तो मैं ये भी आपको बता दूँ स्लाइड्स आपने ऐड कैसे करनी है। होम टैब के अंदर स्लाइड्स का ये ग्रुप लेफ्ट, ये देखिएगा आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है स्लाइड्स का ग्रुप, और उसमें ये न्यू स्लाइड की ऑप्शन है और इसका शॉर्टकट लिखा हुआ है कंट्रोल एम। अगर आपने नई स्लाइड ऐड करनी है, नई स्लाइड से मुराद क्या कि ये जो आपको एक स्लाइड नज़र आ रही है इसके नीचे यहाँ पे एक और स्लाइड ऐड करनी है, तो कंट्रोल एम। लेकिन ये बात याद रखिएगा, अगर आपने blank presentation overall power point की एक जो नई फाइल है वो क्रिएट करनी है तो उसके लिए वही शॉर्टकट की है जो वर्ड एक्सेल वगैरह में है कंट्रोल एन, उससे ओवरऑल पूरी एक फाइल नई क्रिएट हो जाएगी। लेकिन उस फाइल के अंदर एक स्लाइड पहले से अवेलेबल है और दूसरी स्लाइड ऐड करनी है, यूँ समझ लें दूसरा पेज ऐड करना है, तो फिर आप कंट्रोल एम की शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं। देखिएगा, सॉरी, इसके ऊपर माउस को लाएंगे तो ये control M, add a slide to your presentation.
तो इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, जो ऊपर आइकॉन बना हुआ है तब भी स्लाइड ऐड हो जाएगी। और ये जो मेन्यू बन मेन्यू है ड्रॉप डाउन, इसके ऊपर क्लिक करके ये आपके सामने एक मेन्यू ओपन हो चुका हुआ है। <clears throat> इसमें अगर आप देखें तो डिफरेंट आपको स्लाइड्स नज़र आ रही हैं और उनके ये डिफरेंट लेआउट्स हैं। ये सारे के सारे स्लाइड लेआउट्स कहलाते हैं। लेआउट किसे कहते हैं? लेआउट असल में कहते हैं कि एक स्लाइड के ऊपर डिफरेंट चीज़ों का जो अरेंजमेंट है उसे हम लेआउट कहते हैं। अगर आप ये देखें, इसका नाम है टाइटल स्लाइड लेआउट, यानी जो फर्स्ट है इसका नाम है टाइटल स्लाइड लेआउट। सेकंड जो है वो टाइटल एंड कंटेंट लेआउट है। ये इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, ये आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि ऊपर एक बॉक्स ये बन जाएगा, एक प्लेस होल्डर ये होगा ऊपर टाइटल देने के लिए, और दूसरा उसी टाइटल के कंटेंट्स नीचे लिखने के लिए एक बड़ा बॉक्स आपके सामने ऐसे आ जाएगा। तो दो प्लेस होल्डर्स आएंगे, एक ऊपर शॉर्ट होगा, नीचे वाला बड़ा हो जाएगा। आप फिर इस तरीके से, तो हमने खुद डिसाइड करना है, कोई भी हमने इनमें से लेआउट अगर सिलेक्ट करना है, ऐड करना है, तो हम पहले देखेंगे कि हम नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, नेक्स्ट जो स्लाइड ऐड करने जा रहे हैं उसके ऊपर हमने कंटेंट्स क्या लिखने हैं, क्या डिटेल्स उसके ऊपर हमने मेंशन करनी है। तो उसके लिए फिर हम अप्रोप्रिएट स्लाइड लेआउट देख लेंगे। मिसाल के तौर पर ये टू कंटेंट का लेआउट है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो स्लाइड ऐड हो जाएगी, लेकिन उसके ऊपर जो प्लेस होल्डर्स की अरेंजमेंट होगी वो इस तरह होगी। ऊपर हेडिंग देने के लिए ये एक बॉक्स होगा और लेफ्ट और राइट साइड पे दो बॉक्सेस होंगे। इसमें आप दो तरह का डाटा ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर ऊपर कोई हेडिंग दी आपने, फिर कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज लिखने हैं, वो आप इस तरीके से लिख देंगे। और इसके अलावा कंपैरिजन के नाम से भी एक लेआउट है, इसमें भी हेडिंग दे सकते हैं और नीचे आपने दो चीज़ें जो एक्सप्लेन करनी है उनकी भी हेडिंग देने के लिए दो बॉक्सेस अवेलेबल होंगे, दो प्लेस होल्डर्स अवेलेबल होंगे। इसके अलावा टाइटल अगर आपने देना है, यानी आप नेक्स्ट एक्सप्लेन करते करते आप आ गए हैं कि हमने मेन कैंपस rise का जो है इसको अब इसके अंदर जो कोर्सेज हैं, इसके अंदर जो फैसिलिटीज़ हैं उसे एक्सप्लेन करना है, तो आप एक स्लाइड के ऊपर सिर्फ हेडिंग देना चाह रहे हैं मेन कैंपस, तो आप इसको क्लिक कर दें। इससे क्या होगा, ये एक ही बॉक्स आएगा, इसमें आप मेन हेडिंग अपनी मेंशन कर देंगे। उसके बाद फिर फर्दर आप जो भी लेआउट ऐड करना चाहें वो कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आके ये वाला ऐड करने जा रहा हूँ। ये देखिए डिफरेंट है, title slide layout, title and content, section header onward, ये डिफरेंट यहाँ पे ये अवेलेबल है। इसमें नीचे भी ऑप्शन है डुप्लीकेट सिलेक्टेड स्लाइड्स। क्या होगा, बैकएंड पे ये जो स्लाइड सिलेक्टेड है इसी की एक कॉपी नीचे की तरफ पेस्ट हो जाएगी। ये कॉपी पेस्ट की ऑप्शन है असल में, डुप्लीकेट करने की, यानी इसी की एक डुप्लीकेट कॉपी नीचे आ जाएगी। नई स्लाइड ऐड करने की बजाय, ब्लैंक स्लाइड ऐड करने की बजाय आप इसी की कॉपी नीचे अगर ऐड करना चाह रहे हैं तो इसके ऊपर क्लिक कर दें, डुप्लीकेट स्लाइड। यहाँ पे आता हूँ मैं टाइटल एंड कंटेंट पे क्लिक कर देते हैं यहाँ पे। अब यहाँ भी देखिएगा ये दूसरी स्लाइड यहाँ पे ऐड हो चुकी है, इसका थंबनेल व्यू आपको नज़र आ रहा है और डिटेल व्यू नॉर्मल व्यू उसका आपको राइट साइड पे नज़र आ रहा है। यहाँ पे हम आके कर देते हैं, हेडिंग लिखते हैं History of Rise, history of Rise हमने हेडिंग दे दी और डिटेल्स हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। ये सात बुलेट पॉइंट लगा हुआ है, अगर आपको चाहिए तो ठीक है, अदरवाइज बैक स्पेस प्रेस करके हम इसे रिमूव कर सकते हैं। इसमें जो भी हमने rise की हिस्ट्री एक्सप्लेन करनी है वो हम यहाँ पे आके एक्सप्लेन कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे rise की हिस्ट्री एक्सप्लेन करने की बजाय थोड़ा सा टेक्स्ट वैसे लिख देता हूँ, क्योंकि हमने सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, इसलिए मैं जस्ट टेक्स्ट जो एक वर्ड की फ़ाइल में अवेलेबल है वही थोड़ा यहाँ कॉपी पेस्ट कर देते हैं। इसे कॉपी किया और यहाँ आके मैंने पेस्ट कर दिया। कॉपी किया और यहाँ आके मैं दोबारा से पेस्ट कर रहा हूँ। ले जी, हमने कुछ इसमें टेक्स्ट ऐड कर दिया। आप समझ लें कि ये rise की हिस्ट्री हमने यहाँ पे ऐड कर दी। तो इस तरीके से हम क्या करते जाएंगे, नेक्स्ट स्लाइड्स ऐड करते जाएंगे, जो भी उस पर हमने कंटेंट्स लिखने हैं वो कंटेंट्स हम ऐड करते जाएंगे उसके ऊपर। अब मैं नेक्स्ट एक और स्लाइड ऐड कर रहा हूँ यहाँ से आके न्यू स्लाइड। फ़र्ज़ करें उसमें हमने आगे फर्दर एक्सप्लेन करना है कि rise के कैंपस कितने हैं, तो यहाँ पे आके न्यू स्लाइड में आएंगे। अब हमने दो चीज़ों को एक्सप्लेन करना है, कैंपसेस ऑफ rise. rise के मिसाल के ऊपर दो कैंपस हैं, तो हमने दो कैंपसेस की डिटेल्स देनी है। <clears throat> ये कंपैरिजन वाले में आ जाते हैं। कंपैरिजन वाला स्लाइड लेआउट, इसके ऊपर क्लिक किया तो लेफ्ट साइड पे स्लाइड ऐड हो गई है। राइट साइड पे अगर आप देखें तो <clears throat> यहाँ पे आप टाइटल दे सकते हैं कैंपसेस ऑफ rise, और यहाँ पे मेन कैंपस, और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ गुलबर्ग कैंपस। ये मेन कैंपस है गार्डन टाउन में और गुलबर्ग कैंपस। फिर फर्दर आप मेन कैंपस से मुतल्लिक कुछ फर्दर एक्सप्लेन करना चाहें, इसमें क्या कोर्सेज हो रही हैं, इसकी लोकेशन क्या है, जो कुछ भी आप एक्सप्लेन करना चाहें यहाँ पे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब मेन कैंपस में फ़र्ज़ करें जो कोर्सेज हो रहे हैं हम वो यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। मेन कैंपस में CA का कोर्स हो रहा है। ये देखिए बुलेट पहले से इस प्लेस होल्डर में पहले से बुलेट लगा हुआ है, अगर आप उसको रखना चाह रहे हैं ठीक है, अदरवाइज़ उस पर आप डिलीट भी कर सकते हैं। एंटर करेंगे वो बुलेट फर्दर नीचे आ जाएगा। CA भी है, ACCA भी है, CIA भी है, CMA, ये डिफरेंट कोर्सेज़ हैं। राइट साइड पे आ जाए, इसमें CA है, MBA फ़र्ज़ करें मैं अपनी तरफ से लिख रहा हूँ कुछ कोर्सेज़, और इसमें सी आई ए है, ये डिफरेंट कोर्सेज हैं। तो ये देखिएगा हमने क्या किया, एक ऐसा लेआउट हमने सेलेक्ट किया जिस लेआउट के जो लेआउट हमारे लिए अप्रोप्रिएट था। हमें पहले से पता था हमने नेक्स्ट लेआउट के ऊपर कैंपसेस की डिटेल देनी है, दो कैंपसेस की, तो हमने ये कंपैरिजन वाला लेआउट यूज़ कर लिया। अब इस पर क्लिक करेंगे, अगर हमने ये देखना है कि ये जो हमने थर्ड नंबर स्लाइड एंड यहाँ पे इंसर्ट की हुई है इसका लेआउट कौन सा है, तो यहाँ से हम आके जो साथ लेआउट है ये देखिएगा न्यू स्लाइड वाली ऑप्शन के साथ ये लेआउट की ऑप्शन है। इस लेआउट ऑप्शन को आप यूज़ करके क्या कर सकते हैं, नीचे लिखा हुआ है change the layout of your slide. किसी भी स्लाइड का लेआउट यानी उसका नाम क्या है, आप देखिएगा यहाँ पे आके आपको नहीं पता चलेगा कि मैंने जो स्लाइड नंबर थ्री सेलेक्ट की हुई है इसका लेआउट कौन सा मैंने यूज़ किया हुआ है। न्यू स्लाइड से नहीं पता चलेगा, इसका ऑब्जेक्टिव तो नई स्लाइड ऐड करना है। इसके लिए हम यहाँ पे आएंगे लेआउट पे। यहाँ पे आप आएँ तो देखिए कंपैरिजन वाला लेआउट आपको सिलेक्टेड नज़र आ रहा है, यानी थर्ड जो स्लाइड है इस पर कंपैरिजन वाला लेआउट अप्लाइड है। अगर हम इसको चेंज करना चाहें, चेंज करने का मतलब कि हम ये चाहते हैं ये टू कंटेंट वाला लेआउट जो है वो यहाँ पे अप्लाई हो जाए, तो आप इसके ऊपर क्लिक कर दें। इस लेआउट वाले मेन्यू में आके ये देखिएगा टू कंटेंट पे क्लिक करने से क्या होगा, ये डाटा एज it is रहेगा, डाटा डिलीट नहीं होगा, लेकिन अब बॉक्सेस चूँकि कम हो जाएंगे, ये प्लेस होल्डर्स कम हो जाएंगे, तो प्लेस होल्डर के अंदर जो पावर पॉइंट है वो आपके लिखे हुए पहले से जो लिखा हुआ डाटा उसको एडजस्ट करने की कोशिश करेगा। क्लिक किया तो ये देखिएगा उसने अब आपकी लिखी हुई टेक्स्ट को खुद से उन बॉक्सेस में एडजस्ट करने की कोशिश की है। देखिएगा ये आपके सामने नज़र आ रहा है ऐसे। अब ये जो है वो टू कंटेंट लेआउट बन चुका हुआ है। तो आप इस तरीके से लेआउट को चेंज करना चाहें तो लेआउट को चेंज भी आप इस ऑप्शन में आके कर सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ आते हैं, बुक में देखते हैं क्या लिखा हुआ है, उसको हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। Adding text to place holder ये हमने देख लिया। सिंपल क्या है, प्लेस होल्डर पे क्लिक कर दें आप और उसमें लिखना शुरू कर दें। उसके बाद और आप पेस्ट भी कर सकते हैं, ऑब्वियसली कहीं से आपने डाटा कॉपी किया और प्लेस होल्डर में आके आप उसे पेस्ट कर दें। Add text to a text box, text box आपने कैसे ऐड करना है आ, सबसे पहले वो देख लेते हैं। मैंने आपको एक तरीका उसका बताया, दूसरी ऑप्शन यहाँ पे भी है इंसर्ट के मेन्यू में, इंसर्ट के टैब में राइट साइड पे आके ये टेक्स्ट बॉक्स की वही ऑप्शन यहाँ पे भी अवेलेबल है। मैं इसे भी आपके सामने एक्सप्लेन कर देता हूँ, परफॉर्म कर देता हूँ। ये देखिएगा टेक्स्ट बॉक्स हमने यहाँ पे ऐड किया, एक तो होम टैब के अंदर जो ऑप्शन है उसे यूज़ किया, दूसरी इंसर्ट टैब के अंदर भी ये ऑप्शन अवेलेबल है टेक्स्ट बॉक्स ऐड करने की। राइट साइड पे है तो ये टेक्स्ट का ग्रुप है और उसमें टेक्स्ट बॉक्स की ऑप्शन है। क्लिक किया तो ये देखिएगा वैसे ही आपके सामने एक पॉइंटर बन गया, इसमें आप इसे ड्रैग कर लेंगे तो आपके सामने टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट हो जाएगा। इसमें आप जो भी लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। ये देखिएगा। और टेक्स्ट बॉक्स को अगर आपने डिलीट करना है इसके ऊपर क्लिक करें, इसके बॉर्डर पे क्लिक करें यहाँ पे और फिर डिलीट की प्रेस कर दें, डिलीट की, तो ये टेक्स्ट बॉक्स रिमूव हो जाएगा। ऐसे ही आप किसी भी प्लेस होल्डर को रिमूव करना चाहें तो उसके बॉर्डर पे क्लिक करके बॉर्डर पे बॉर्डर पे क्लिक करने से पूरा प्लेस होल्डर सेलेक्ट हो जाएगा। ये देखिएगा यहाँ पे क्लिक किया, अब आप इसे डिलीट कर सकते हैं।
Add text to a text box, ये हमने डिस्कस कर लिया। ऐड टेक्स्ट टू शेप्स, इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि आपने शेप्स वगैरह कैसे इंसर्ट करनी है, शेप्स आपने कैसे इंसर्ट करनी है, फिर आपने उसमें टेक्स्ट कैसे लिखनी है। बट हेडिंग नंबर 3.3 जो है uh, इसको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट Lecture में डिस्कस कर लेते हैं। अभी आप यहाँ तक ही रखें इसको। हेडिंग नंबर 3.2 तक हमने जो डिस्कस किया, प्लेस होल्डर के अंदर टेक्स्ट को ऐड करना है आपने और टेक्स्ट बॉक्स में कैसे आपने टेक्स्ट को ऐड करना है। यहाँ तक हमने जो चीज़ें डिस्कस की बुक से थ्योरेटिकल कुछ पोर्शन हमने डिस्कस किया और उसके बाद फिर हमने नई फ़ाइल क्रिएट करना, टेम्पलेट को यूज़ करना, अपनी टेम्पलेट क्रिएट करना और फिर जब आप फ़ाइल ओपन कर लें एक ही स्लाइड होती है, फर्दर आप फर्दर न्यू स्लाइड्स आप कैसे ऐड कर सकते हैं और प्लेस होल्डर टेक्स्ट बॉक्स वगैरह के अंदर चीज़ें टेक्स्ट वगैरह ऐड करना, ये हमने लर्न किया। इसको आप परफॉर्म करें बेटा अच्छे तरीके से, इनको लर्न करें, फिर इंशाल्लाह यहाँ से ऑनवर्ड हम नेक्स्ट Lecture में डिस्कस करेंगे। जज़ाकल्लाह।